और यहां पर मैं हर सीफेरर से कहना चाहूंगा इंक्लूडिंग मी हर किसी से आप जितनी मर्ज अच्छी कंपनी में सेल करते हो फिर भी अपना employment contract चे से पढ़िये और हाँ अगर आपको आईडिया है कि आपके खराब कंपनी में सेल करते हो तब तो भाई एक नहीं दस बार पड़ी है जै हिंग, जै भारत, जै मातदी डीजी शिपिंग हमारी हर तरफ से कोशिश कर रही है कि इंडियन सीफेरर के साथ जो हो अच्छा हो और चाहे वो ऑनलाइन प्लैटफरम लाँच करना हो चाहे वो जिजिलाइजेशन करना हो चाहे हमारे लिए डॉक्यमेंट सीज करना हो इसमें डीजी शिपिंग नहीं पहल करी है बहुत बहुत ऐसा होता था और यह तमाचा है उन खराब शिपिंग कंपनी के लिए जिनकी नियत खराब थी हमारा जो employment contract होता है जो कि हम seafarers को मिलता है बिफोर हम जब एक शिप जोइन करते है उसमें सब चीज लिखी होता है और वो एक legal कागज होता है तो कल को अगर मैं एक legal कागज को साइन करके चला गया हूँ तो जो लिखा है वो ही साचा है उसमें उसमें बहुत है चीज लिखे चोटे चोटे शब्दों में लिखे रहेगी जो कि कहीं बार आपको टाइम नहीं मिलता है पढ़ने का तो इन केस भगवान ना करे एक किसी खराब shipping company में चले गए उन्होंने लास्ट मोमेंट पर आपसे बोला जल जल दी साइन कर दो आपको शिप पर चड़ना है आपने बिना पड़े वो अगर आपको कुछ हो गया देखिए legal contract में लिखा है तो खराब companies होती है वो बोलती कुछ है लिखती कुछ है और जल्दभाजी का फाइदा उठाते वे सीफेरर साइन कर देता है और जब जहां से कहुंचता है तो पता चलता है कि यहां तो कुछ अलगी सीन है salary मेरी अलग है wages अलग हो रखी है employment contract अलग थना का बनावाया है जो बोला था वो सच नहीं है अगर मुझे कुछ injury होगी तो मुझे पैसे बहुत कम मिलेगे बोला तो कुछ और अगर मुझे मैं मर गया तो परिवार को कुछ नहीं मिलेगा या बहुत कम मिलेगा यह तो मुझ अगरिया से fly up करने वाला होगा उससे तीन दिन पहले वह employment contract साइन करवाएंगे तो तीन दिन पहले जब आपको employment contract मिलता तो जल्दबाजी में नहीं होते हो मैं जानता हो ऐसे कुछ companies को जहां पर लोग जो है airport पे पहुंच के employment contract साइन होता है फिर वहां से ship पे चल रहोता है अच्छी companies कहीं पर ऐसा हो जाता है because of a lot of challenges बट उनकी नियत साफ होती है बट इसमें खराब companies बहुत फायदा उठा लेती है तो यह सब देखते वे डीजी शिपिंग ने साफ रूल निकाल दिया है कि तीन दिन पहले ही employment contract साइन होगा और उसमें minimum तीन दिन पहले चार दिन करा हो ताकि सीफेर को sufficient time मिले वो पूरा अच्छे से देखे समझे सारी terms and conditions पड़े और तब उसको sign करें और यहां पर मैं हर सीफेर से कहना चाहूंगा including me हर किसी से आप जितनी मर्ज अच्छी company में sale करते हो फिर भी अपना employment contract च्छे से पढ़िए और हाँ अगर आपको idea है क अपर खराब company में sale करते हो तब तो भाई एक नहीं दस बार पड़ी है thank you very much जाहिं जाय भार जाय मात अदी और thank you करना चाहूंगा डिशीपिंग के हो और thank you करना चाहूंगा डिशीपिंग को कि इस तरह की पहली और आगे भी लेते चले जाए सीफेर्स के लिए जाय मात अ झाल्ड़ी